Hello dear students, I am teacher of class nursery, today I am going to teach you English part 26 आज हम बनाना सिखेंगे W, with lines, लाइनों के थुरू W बनाएंगे, ठीक हैं? पहले 1 standing line, 2nd standing line, और फिर 2 standing line को 2 slanting line से एड़ करते होगे ये बन गए आपका W, हम ये भी बोल सकते हैं, opposite of M, M का opposite है W तो 1 sleeping standing line, 2nd standing line, और slanting line से एड़ पर पॉइंट लगा होगे, उससे एक slanting line, रइफ और एक लेफ और एक लेफ तु राइफ दू रीफ इस तरीके से क्या होगा? ये आपका W बनाए है, बना सकते हैं, पॉइंट बहुत इज़ी है, दो slanting line है, और बीच में जो middle point पर अपना point लगा हुआ है एक और उससे दो स्लेंटिंग लाइनों को एड़ करते हुए ड़ड़ों पूरा पेस कम्प्रीट कराएं बस अगर जितने अच्छे आपके पॉइंट्स होंगी उतनी नीट एंट्वीन राइटिंग आएगी कम्प्रीट कराकर इस स्कूल में सेंड करें करें।